नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों आप देख रहे हैं study with HEMENDRA YouTube channel. तो दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो आपके प्रतिभा पर मूल्यांकन की जो दोस्तों जो आपकी वर्कशीट ली जा रही हैं। तो इस वीडियो में हम आपको कक्षा जो आपकी चार है विषय गणित की वर्कशीट का हम कंप्लीट सॉल्यूशन आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को बीच में कहीं पर भी बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपको खंड आ और खंड बा दोनों का सॉल्यूशन बता दें। यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे ये आपका खंड आ है, ठीक है। खंड आपका जो आ रहता है वो तीस नंबर का रहता है, जबकि जो खंड आपका बा रहता है वो आपका बीस नंबर का रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको खंड आ का सॉल्यूशन करना चाहिए, क्योंकि तीस नंबर सबसे पहले आपको पक्के करने चाहिए, ठीक है। तो टोटल हम आपको पचास में से पचास अंक पक्के करवा देंगे, बस जो हम वीडियो डाल रहे हैं कक्षा चार की उनको आपको पूरा देखना होगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यह बिल्कुल फ्री होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम सॉल्यूशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर देखिए कि यहाँ चार संख्याएँ दी हुई हैं, इनमें सबसे बड़ी संख्या हमें बतानी है कि कौन सी है। तो चलिए दोस्तों पहले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। तो जो चार संख्या में जो आपकी सबसे बड़ी संख्या होगी वो होगी आपकी पाँच दहाइयाँ प्लस छः इकाइयाँ, ठीक है। ये आपकी सबसे बड़ी क्या होगी दोस्तों, संख्या होगी। सेकेंड है आपका छः सौ प्लस साठ प्लस छः, तो छः सौ साठ प्लस छः छः सौ छियासठ आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। तो इसे देख लीजिएगा। फिर नेक्स्ट आता है, यहाँ चार संख्याएँ दी हुई हैं, इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। ये वाला हो गया, दूसरा ही क्वेश्चन हमने कर लिया था। तीसरा है, अंशु के पास पाँच रुपए के सिक्के हैं, उसके पास कुल कितने रुपए हैं। तो उसके पास पाँच रुपए के सात सिक्के हैं, तो उसके पास पैंतीस रुपये हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसे नोट कर लीजिएगा। प्रातः दी गई आकृति कितने कोने और किनारे हैं, हमें बताना है। तो इसमें देखिए जीरो कोने हैं और जीरो किनारे हैं, क्योंकि ना तो इस तरीके का कोई कोना है। अगर ऐसा होता तो हम बोल सकते थे कि एक दो तीन चार कोने, लेकिन यहाँ पर ना तो कोने हैं और ना ही कोई किनारा है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा जो कि है ऑप्शन नंबर ए। एक सेंटीमीटर बराबर है तो किसके बराबर है हमें हमें बताना है। तो एक सेंटीमीटर होता है दस मिल, मिलीमीटर के बराबर होता है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
को भी पढ़ाई में डाउट आते हैं तो डाउटनट के साथ करिए सभी क्वेश्चनों को आउट। सबसे पहले आप अपने क्वेश्चन की फ़ोटो कीजिए और उसे अच्छी तरीके से क्रॉप कीजिए और तुरंत उसका पाइए Video solution। अब पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी Doubtnut App के साथ, या फिर आपके सिक्स से ट्वेल्थ तक हो, IIT-JEE NEET का सवाल हो, या फिर CBSE UP Bihar Rajasthan या फिर अदर स्टेट का हो, या फिर आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायोलॉजी या साइंस का सवाल हो, सभी सवालों के आंसर आपको मिलेंगे Doubtnut App पर। साथ में क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक IIT-JEE और NEET की ऑनलाइन क्लासेस भी आपको डाउटनट पर मिलेगी। लाखों छात्र डाउटनट से पढ़कर नंबर वन रैंक ला रहे हैं, तो आज ही डाउटनट ज्वाइन कीजिए और नंबर वन रैंक लाइए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
प्रातः सौ ग्राम के वजन में मिलाकर पाँच सौ ग्राम होगा, तो ये आपका जो आंसर हो जाएगा सौ ग्राम के कितने बांटों का वजन मिलाकर पाँच सौ ग्राम होगा? तो बी वाला जो आप, आपको ऑप्शन दिया गया है ये आपका बिल्कुल सही उत्तर है, तो बी वाला ऑप्शन आपको कर लेना है, ठीक है। फिर देखिए छठा दिया गया है आपका जो कि हो चुका है। सातवां देखिए, मीना ने 800 ग्राम शक्कर और 500 ग्राम मावा को मिलाकर बर्फ़ी बनाई, बर्फ़ी के का कुल वजन कितना होगा? तो ये आपका 1300 ग्राम हो जाएगा बर्फ़ी का कुल वजन, तो इसे भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। प्रातः चित्र में दी गई श्रृंखला पूरा करने के लिए चौथी रेखा पर कितने तारे होने चाहिए? तो यहाँ पर देखिए पहली रेखा पर एक तारे हैं, दूसरे पर तीन है, तीसरे पाँच है, चौथे पे आपको कितने होने चाहिए? सात होने चाहिए। इस तरीके से आपको सात बना देने हैं, दो तीन चार पाँच छः और सात, ठीक है। ये आपके सात सितारे होने चाहिए यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आता है नौ से तेरह तक आपके लघु उत्तरीय प्रश्न है जो कि आपके दो अंक के होने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए पूरे आंसर आपको दिए जाएंगे। पहला है देखिए, नेहा ने सत्ताईस किलोग्राम आलू बेचे और तीन आदमियों ने बराबर बराबर मात्रा में आलू खरीदे, प्रत्येक आदमी ने कितने किलोग्राम आलू खरीदे? देखिए सत्ताईस किलोग्राम आलू अगर तीन लोग बराबर बराबर संख्या में खरीदेंगे तो सत्ताईस में तीन का भाग लेंगे तो नौ किलोग्राम आलू प्रत्येक क्या है आदमी खरीदेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, एक गांव में चार सौ अठारह पुरुष, तीन सौ बारह महिलाएं और एक सौ इकसठ बच्चे हैं, तो गांव की जनसंख्या कितनी होगी? तो सिंपल ही आपको देखिए चार सौ अठारह पुरुष, तीन सौ बारह महिलाएं और एक सौ इकसठ बच्चे जोड़ देना है, तो गांव की टोटल जनसंख्या आपकी निकल आएगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको जोड़ देना है, तो आपकी जनसंख्या गांव की कुल आ जाएगी एट नाइन वन यानी कि आठ सौ इक्यानवे, ये आपका आंसर हो जाएगा। ग्यारहवा नीचे दिए स्केल में पत्ती को कि हमें बताना है, यहाँ पर एक स्केल दी गई है तो लंबाई हमें बतानी है कितनी मीटर होगी। तो यहाँ पर देखिए ये आपकी हो जाएगी चार आपकी सेंटीमीटर आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, तो इसे भी नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह दिया गया था जो कि है यहाँ पर देखिए दाल, चावल और गेहूँ और शक्कर, ठीक है। तो ये आपको कर देना, ये आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर पहले नंबर पर दाल, दूसरे पर चावल, तीसरे पर गेहूँ, चौथे पर शक्कर, ये आपके आंसर हो जाएंगे क्वेश्चन बारह के। फिर आता है क्वेश्चन तेरह, तेरह का आलू देखिए आम आलू बाजार से खरीद कर लाया, ठीक है। दो सौ पचास ग्राम आलू की सब्जी बना लेने के बाद कितना आलू बचेगा? तो दो सौ दो हज़ार में दो सौ पचास घटाएंगे सत्रह सौ पचास ग्राम यानी कि एक किलोग्राम और सात सौ पचास ग्राम उसके पास बचेगा। अब क्वेश्चन नंबर चौदह से सोलह तक आपको दिए गए प्रश्न है जो कि आपको चार अंक के होने वाले हैं, तो उनके आंसर भी देख लीजिए। शिक्षिका ने बाजार से अपनी कक्षा की छात्राओं को बांटने के लिए सोलह मीटर रिबन खरीदा। एक चोटी बांधने में एक मीटर रिबन लगता है। प्रत्येक लड़की दो चोटी बांधती है, तो शिक्षिका ने कितनी छात्राओं को रिबन बांटे? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। चौदहवें का आंसर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपका क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर है। कुल रिबन खरीदा बराबर सोलह मीटर, प्रत्येक लड़की दो चोटी बांधती हैं, एक चोटी बांधने में लगा रिबन एक मीटर, तब छात्राओं की संख्या सोलह बटे दो बराबर आठ, ये आपका आंसर हो जाएगा, तो इसे नोट कर लीजिएगा। प्रातः क्वेश्चन नंबर पंद्रह, राशिद ने दुकानदार से दो सौ रुपये की शक्कर, सौ रुपये की दाल एवं पचास रुपये की चाय पत्ती खरीदकर पाँच सौ रुपये का नोट दुकानदार को दिया, तो बताइए दुकानदार उसे कितने रुपए लौटाएगा? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसका भी आंसर दोस्तों आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का।
कोई भी अगर कहीं पर भी कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपको चीज़ समझ में नहीं आती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, क्योंकि गलत कोई भी आंसर गलत बिल्कुल भी नहीं लिखना है, क्योंकि आपको पचास में से पचास अंक लाने हैं। कोई भी डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए। और अगर सॉल्यूशन की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे TELEGRAM ग्रुप की लिंक मिलेगी, वहाँ से जाकर आप हमारे TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको सभी जानकारी मिल जाती है। कोई भी डाउट होता है वहाँ पर आपको सॉल्व कर दिया जाता है, या आप यूट्यूब पर भी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स आप लोगों के लिए ही है। आगे बढ़ते हैं। देखिए सोलह क्वेश्चन, क्वेश्चन एक से लेकर सोलह तक आपका खंडा में रहता है, तो हमने पूरे सोलह क्वेश्चनों के उत्तर आपको बता दिए हैं। बस आपका काम बचा हुआ है वीडियो को लाइक करना, अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। जैसे ही आप ये सब काम कर लेंगे तो खंड का सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट की लिंक दे दी गई है, वहाँ से जाकर आप सभी सब्जेक्ट के कक्षा एक से लेकर आठ तक के सभी विषयों के सॉल्यूशन देख सकते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए आपका अपना study channel study with HEMENDRA। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।